तो मात हमारी सरस्वती और धरूं तुम्हारो ध्यान, दीन चीज मांगे दियो सुताल कंठ सुर ज्ञान। तो गुरुदेव नाम ललहाम जिनका सर्वमंगल धाम है, उन परम पूज्य गुरुदेव को मेरा सत सत बार प्रणाम है। तो दीन बंधु है दया निधि और हे प्रभु न्यायाधीश, और करी सहाय मुझ दीन की सो तुम्हें नमाऊं शीश। हाँ भक्तों, सभी हमारे उपस्थित माताएं एवं बहनें, प्यार करने योग्य बच्चों, आज हम आप लोगों के समक्ष में परम श्रद्धेय गुरुदेव अर्चनी बंदनी यदुवंश शिरोमणि आला सम्राट स्वामी सुरजन चैतन्य महाराज जी के पवित्र आशीर्वाद से आप लोगों के समक्ष में नवीन गाथा प्रस्तुत करने के लिए उपस्थित हुए हैं। मां सीता का त्याग भगवान श्री राम ने क्यों किया था? ना तो कोई प्रजा का दोष था, ना धोबी का दोष था और ना प्रभु राम का दोष था। अगर दोष था तो केवल बालापन में यानी बचपन में मां सीता से एक छोटी सी भूल हो गई थी, छोटी सी गलती हो गई थी बाल अवस्था में। आइए किन हालातों में एक बार सीता जी जब छोटी थी यानी बाल अवस्था में थी, तो सीता जी ने अपनी सहेलियों को इशारा दिया है, क्या? कि मेरो अंगना में मनो नहीं लगी रहो है कहूं भूमिया में, सीता जी ने सहेलियों को बुलाया है। मेरो अंगना में मनो नहीं लगी रहो है कहूं डोले आमे, काऊ बगिया की सैर करूंगी सैर करूंगी, तब तुमसे हम मन की कहूंगी, कछो मन की तुम्हें बताऊंगी। हाय भूमिया में मेरो अंगना में मनो नहीं लगी रहो है कहूं डोले आमे। चार सखी पास बुलवाई पास बुलवाई, हंस हंस के सीता बतलाई, मेरो अंगना में मनो नहीं लगी रहो है कहूं भूमिया में, मेरो अंगना में मनो नहीं लगी रहो है कहूं टोलिया में। इधर सीता जी ने सहेलियों को बुलाया है और इशारा दिया है कि मेरी बात सुनो, किन हालातों में बेटा भीष्म पितामह के सखी जब बाग को धाई, खुशी सब ने मनाई है।
सखी जब बाग को धाई, खुशी सब ने मनाई है। और सहेली पास में आइए, सहेली पास में आइए, सीता ने गिरा उच्चारी है। तेरी सखियां सुनी जबही, दौड़ के पास आई है। और सहेली हंसी बोली है, सहेली हंस के बोली है, बात मन की जब लई है। इधर जिस समय सीता ने सहेलियों को इशारा देकर के बुलाया है, तो जब सीता की बात सुनी है तो सहेली आ जाती हैं, और जब आई हैं तो उसी समय सीता जी ने एक बात कही है। क्या कही है, क्या बोली? चलो सजनी घूम बगिया में आमे, चलो घूम बगिया में आमे, बगिया में आमे, फूल बगिया में में हम बगिया में आमे, चलो सजनी घूम बगिया में आमे, चलो गुइया घूम बगिया में आमे। जिस समय इशारा दिया है तो उसी समय सीता की जो सहेलियां थीं वो आगे के लिए चली हैं। किन हालातों में सीता को साथ में लेकर के बेटा भीष्म पितामह अरे ले सीता को संग सहेली और दए कदम बढ़ाई, और चारों सखियां साथ में जाई रही तनिक न देर लगाई। इत फूल बाग में सीता पहुंची और दिल में खैया रसाई, और इत बगिया के बीच में भीषम हरियाली रही छाई। अरे सुंदर सुंदर पुष्प खिले हैं जमे भोरा रहे भन्नाई, अरे ओरे दर्शन कछियोनी जत व्यात समझ नहीं आई। अरे सुंदर सुंदर पुष्प खिले हैं जमे भोरा रहे भन्नाई, अरे ओरे दर्शन कछोनी जम बात समझ नहीं आई। उसी समय सीता की जो सहेलियां थीं सभी जिस समय बाग में पहुंची हैं, और बाग में पहुंचने के बाद में सभी सहेलियों ने खेल प्रारंभ किया है। किन हालातों में? अरे तीनों खेल रचाई, रे, तनिक न देर लगाई रे। सीता जी तो पास में ठाड़ी, मन में रही मुस्काई रे। और अरे शीतल प्यार चले पुरवाई, सुनियो दादा अगारी है। डीएस यादव पटना वाले रहे हैं कलम चलाई है। अरे दर्शन के समझाई रे, गुर को शीस झुकाई रे। धीरे धीरे राम कथा जाय आगे रहे बढ़ाई रे। इधर सीता की सहेलियां जो थीं खेल कर रही हैं, लेकिन आप लोग ध्यान इसी बिंदु पे रखें। आइए अब इधर गौर करते हैं वाल्मीकि जी की तरफ। वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना तब की थी जब प्रभु राम का जन्म नहीं हुआ था। प्रभु के जन्म से पहले ही वाल्मीकि जी ने रामायण को लिख दिया था। कुटिया पे प्रभु राम की कथा होती थी तो कुटिया के पास में एक तोता और मैना प्रतिदिन आया करते थे, जो कथा को सुना करते थे। प्रतिदिन जो कथा को सुनते थे, मैना को कथा याद हो गई थी। तो एक दिन तोता और मैना वहां से उड़े हैं और जनकपुरी के लिए चले हैं। किस तरह से बेटा भीष्म पितामह?
के कुटिया से उड़े तोता मैना और आगे की सीध लगाई है। कुटिया से उड़े तोता मैना आगे की सीध लगाई है। उड़ते उड़ते आगे बढ़ के गए जनकपुरी में आई है। जिस समय तोता और मैना जनकपुर के बाग में पहुंचे हैं और इधर सीता की सहेलियां थीं, वो खेलते खेलते आगे निकल गईं। सीता जी वहां बैठी हैं तो सीता जी ने एक बात देखी है। क्या देखी है कि एक वृक्ष के ऊपर बहुत सुंदर तोता और मैना बैठे हैं, लेकिन मैना जो थी वो तोता से कुछ कह रही थी। सीता ने जब गौर से देखा है, क्या देखा कि तो हमारे बारे में बोल रही है। बड़े ध्यान पूर्वक से मैना जो थी कह रही थी और सीता जी उनकी बात सुनने लगी हैं। किन हालातों में?
कि राम कथा में ना कहे अरे मेरे स्वामी, कोई मुख से शब्द उचार जी। अरे बात हमारी तुम सुनो अरे परमेश्वर, कोई साची भेद बताई जी। और अरे अवधपुरी से राम जी अरे मेरे सजना, कोई धनवा तोड़ना जाए जी। सीता जी सुन रही है, मैना कह रही है कि अयोध्या के श्री राम होंगे और जनकपुर में स्वयंवर होगा, धनुष यज्ञ होगा, तब ये धनुष तोड़ेंगे, तब इनकी सीता जी के साथ शादी होगी। सीता जी अपनी इच्छा से इन्हें वरमाला पहनाएंगी। और जब सीता जी ने इतनी बात सुनी है, सोच रही है मन में, बाजी बा ये तो हमारी कथा कह रही है कि अयोध्या के राम होंगे, जनकपुर की सीता होंगी, तब इनका विवाह होगा। बाजी बा ये तो हमारी कथा कह रही है, इसका मतलब है कि हमें कुछ करना चाहिए। तो उसी समय सीता जी ने एक बात सोची है, मन में क्या सोची है, बड़े ध्यान योग से सभी लोग सुने। कि श्री जनक दुलारी सोची रही और ये मेरी कथा सुनाती है।
श्री जनक दुलारी सोच रही, ये मेरी कथा सुनाती है। सीता जी मन में सोच रही, ये बात हमें अति भाती है। इधर सीता जी मन में विचार करती हैं, बाजी बा हमें कोई प्रयास करना चाहिए, कोई जतन करना चाहिए, कोई उपाय करना चाहिए, ये तो हमारी कथा कह रही हैं। उसी समय मैना कथा बोल रही थी और उधर सीता जी ने पीछे छिप करके क्या किया है बेटा भीष्म पितामह, आर पीछे बढ़ के सीता जी ने मैना लाई है दवाई। आर तोता से उड़ गयो रे, अरे तोता से उड़ गयो रे, के मैना रही पछताई। महाराज का मैना कहने लगी समझाई, हमें छोड़ दे यो सीता नहीं मनई मन पछताई। काऊ दिन राम लला घर आमेंगे, आ सीता तुम्हें बिहावन। काऊ दिन राम लला घर आमेंगे, आ सीता तुम्हें बिहावन। काऊ दिन अरे सीता तुम्हें बिहावन आया, सीता तुम्हें बिहावन आया, सीता तुम्हें बिहावन। काऊ दिन राम लला घर आमेंगे, हाँ सीता तुम्हें बिहावन। काऊ दिन राम लला घर आमेंगे, हाँ सीता तुम्हें बिहावन।
उसी समय सीता जी ने मैना को जिस समय पकड़ लिया है, मैना को पकड़ करके सीता जी जनकपुर में महलों के अंदर ले जाती हैं और ले जाकर के सोने के पिंजड़ा में बंद किया है। और सोने के पिंजड़ा में बंद करके और संध्या की बेला में सीता जी जब सोने लगी हैं, सो जाती हैं, तो हुआ क्या? तो उसी समय सीता जी विश्राम करने लगी हैं, तो क्या हुआ? तो कर पिंजड़ा में बंद तब सीता जी गई सोई, और आधी रात को वक्त है और मैना रही तरोई। मैना जो थी रो रही है, सोच रही है बाजी बा मैं गर्भ अवस्था में है और ऐसे समय में हमारे पति की हमें बहुत बड़ी आवश्यकता थी, लेकिन क्या करें। सोच रही है अपने मन में कि सीता सोई गई पैर पसारी और मैना मन ही मन पछतावे। अरे मन ही मन पछतावे, अरे मन ही मन पछतावे, के सीता सोई गई पैर पसारी, मैना मन ही मन पछतावे।
इधर मन में सोच रही है सीता जी, जब सो जाती हैं तो मैना जो थी मन में सोच रही है ये क्या होगा। तो उसी समय जब सीता जी जागी हैं तो मैना ने एक बात कही है। क्या कही है कि मैना बोली है सीता से, और तुम देव हमें छुड़वाई है। मैना बोली है सीता से, तुम देव हमें छुड़वाई है। मेरे प्रीतम हमसे दूर भये, हम उनको ले अपनाई है। इधर मैना बार बार सीता जी से कहती है कि हमें छोड़ दो, तो सीता जी ने कहा बाजी बा मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि तुमने हमारे बारे में, हमारे विषय में तुमने जो कथा कही है, इस कथा के बारे में हमें आगे अवगत कराओ कि हमारी शादी के बारे में तुमने बता दिया है, उसके बाद में हमें ये अवगत कराओ कि हम भविष्य में हमारे जीवन में हमें क्या सुख होगा, क्या दुख होगा, कैसे हालात में हमारा जीवन गुजरेगा, ये सारी बात आपको हमें बतानी पड़ेगी। मैना कहने लगी है बाजी बा हमें कुछ नहीं मालूम है, मैं कुछ नहीं जानती हूँ, केवल मैं इतना जानती हूँ ऐसी अवस्था में हमारे पति की हमें बहुत बड़ी जरूरत है, बहुत बड़ी आवश्यकता है, आप हमें छोड़ दीजिए, मैं बंधन में नहीं रहना चाहती हूँ, मैं अपने पति के साथ में अपना जीवन बिताना चाहती हूँ। उसी समय सीता जी ने कहा बाजी बात तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, और जब इनकार किया है तो उसी समय साथियों क्या होता है, जब सीता जी ने इनकार कर दिया तो उसी समय मैना को क्रोध आ गया। मैना कहने लगी सीता अगर तुम हमें नहीं छोड़ोगी ना तो मैं तुम्हें श्राप दे दूंगी। सीता जी कहने लगी बाजी बात तुम कुछ भी कहो लेकिन मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूं। तो उसी समय क्या हुआ, मैना ने क्या किया है, आरे क्रोध में आई के मैना ने सीता से कही सुनाई, तुम सुनियो मेरी बात रे, तुम सुनियो मेरी बात रे, सिर पे आफत आई। महाराज सुन लीजो मेरी बात तो खास, और उसी समय के मैना ने सीता को दे दो श्राप। काऊ दिन मन में तुम पछतावोगी, मानो बात हमारी। काऊ दिन मन में तुम पछतावोगी, मानो बात हमारी। अरे मानो बात हमारी सीता, मानो बात हमारी, आय आय मानो बात हमारी, लाडो मानो बात हमारी। काऊ दिन क्या काऊ दिन मन में तुम पछतावोगी, मानो बात हमारी। काऊ दिन। उसी समय बार बार कहा है मैना ने सीता से, जब सीता ने एक भी बात नहीं मानी तो मैना ने सीता जी को श्राप दिया है कि जाओ, आपने हमारे पति से हमें दूर किया है, तो मैं तुम्हें श्राप देती हूं कि ऐसी गर्भ अवस्था में तुम्हारा पति तुम्हें अपने से दूर करेगा, तुम्हारा त्याग करेगा। मैना ने इन हालातों में मां सीता को यह श्राप दिया था और इसी श्राप के कारण भगवान श्री राम ने सीता का त्याग किया था। लोग कहते हैं कि प्रभु राम का दोष था, कोई कहता है धोबी का दोष था, कोई कहता है प्रजा का दोष था, लेकिन नहीं, ये दोष जो था, ये गलती थी, ये मां सीता की गलती थी। बचपन में, बालापन में जो ये गलती की थी, ये सीता श्राप की कथा जो है ये पद्म पुराण से प्रसंग लिया गया है। ये हमारे परम पूजनीय सम्माननीय पिताजी श्रीमान डॉक्टर दलवीर सिंह यादव जी ने अपने निज कर्मों कर्मों से सोच करके जीवन को जो यापन करते हैं, उन्होंने अपनी कलम के द्वारा लिखा है और ये कथा हमें दी है। इसके लेखक हमारे पिताजी। अगर हमसे कोई भूल, हमसे कोई त्रुटि हुई हो तो अपना पुत्र, अपना भाई समझ करके क्षमा करें। अगर कोई भूल हो तो हमसे नहीं बल्कि हमारे पिताजी से ही मिलना। आइए दो शब्द साथियों के बारे में। किस तरह से बेटा भीष्म पितामह दलबीर सिंह है पिता मेरे, मैया मीरा देवी है, केवल मेरो ये कहना, हम दो ही हैं भाई बहना। और माँ बबुला के प्राण न प्यारे, रक्षा करते बंसी वाले, कछु ईश्वर हम पे रूठ गए, अदब पर में डूब गई नैया, एक जेठो मेरो थो भैया, वो सुरग गो जेठो भैया। अरे दर्शन नाम हमारो है और पखना ग्राम हमारो है, गुरु सुरजन चैतन्य खास मेरे, हम।
शिष्य उन्हीं के कहाए हैं। अरे भीषम बेटा शिष्य मेरो जो ढोलक मधुर बजाते हैं, जो हरदम साथ रहे मेरे और मेरा साथ निभाते हैं। अरे दिनेश सब बेटा है मेरो जो कासगंज में रहते हैं, चिमटा की तो झनकार दादा जो अजब निराली देते हैं। और बबलू भैया छोटो मेरो जो गणपतपुर में रहते हैं, और घड़ा पे बैठ के जे बेटा जो मधुरी तान मिलाते हैं। जेठे भ्राता प्रेम भैया सुंदर रिकॉर्डिंग दर्शाते हैं, जो Darshan Shastri को हरदम जो हंस हंस गले लगाते हैं। इसलिए हमारा तो यही कहना है बेटा भीषम, दास हरि को कर लो भजन ही न दुई दिन को मेला है। लौआ हरि को कर ले भजन ही न दुई दिन को मेला है। दुई दिन को मेला है रे, करुण जाई हंस अकेला है एक पड़ जाई हिया झमेला है। भीषम हरि को कर ले भजन ही न दुई दिन को मेला है।